नमस्कार, भारत एक सोच देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं शैलेंद्र। दोस्तों, अखिलेश यादव 8 और 9 जनवरी को अयोध्या जा रहे हैं। जी हां, एक दो दिन के दौरे पर अखिलेश पहुंचेंगे और जो जानकारी हमारे पास है उसके मुताबिक वो एक दिन रात में अयोध्या में रुकेंगे भी। तो अखिलेश के अभी अयोध्या जाने के मायने क्या हैं, इसका असर क्या है, क्या कुछ यहाँ पर इंतजाम किया जा रहा है और एक लेटर जो सपा की तरफ से जारी हुआ है उसमें क्या कुछ कहा गया है अखिलेश के अयोध्या दौरे को लेकर, ये सब कुछ आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। दोस्तों, जिस तरह से परशुराम की पूजा करने के बाद अखिलेश ने ब्राह्मणों को अपने पक्ष में करने की पूरी कोशिश की, उसके बाद अगली कड़ी ये थी कि बसपा के बड़े ब्राह्मण नेता भी सपा में शामिल हो गए। इसके बाद अब अखिलेश उन तमाम लोगों को जवाब देने के लिए अयोध्या जा रहे हैं जो अभी तक ये सवाल उठा रहे थे कि आखिर अखिलेश अयोध्या क्यों नहीं आ रहे हैं। तो अखिलेश उन लोगों को भी जवाब देंगे जो मुलायम सिंह पर यह आरोप लगाते हैं कि कारसेवकों के साथ उन्होंने ज्यादती की। अखिलेश दो दिन के दौरे पर रहेंगे और ये जो जानकारी हमारे पास, हालांकि अभी जो लेटर यहाँ पर जारी किया गया है उसमें इस बात का जिक्र नहीं है और ये कहा गया है कि जो विस्तृत कार्यक्रम अखिलेश का होगा वो बाद में बताया जाएगा, लेकिन हमारी जानकारी कहती है कि अखिलेश अपने दो दिन के अयोध्या दौरे के दौरान रामलला के दर्शन कर सकते हैं, अयोध्या के दूसरे मंदिरों में भी जा सकते हैं, संतों से मुलाकात भी कर सकते हैं। संतों ने लखनऊ में आकर अखिलेश से मुलाकात की थी, उन्हें आशीर्वाद भी दिया था। तो अब जब अयोध्या अखिलेश जा रहे हैं तो वो संतों से मुलाकात भी कर सकते हैं और रामलला के दर्शन भी कर सकते हैं। सवाल इस तरह के भी थे कि अखिलेश रामलला के मंदिर में दर्शन करने क्यों नहीं जाते, अयोध्या क्यों नहीं जाते। तो चुनाव के वक्त सबकी बोलती बंद करने के लिए अखिलेश अब अयोध्या जा रहे हैं। यूपी में ब्राह्मण मतदाताओं को लेकर जिस तरह से रेस चल रही है उसमें अखिलेश अब बढ़त बनाते हुए भी नजर आ रहे हैं। हम आपको ये बात भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको ये बताएंगे कि समाजवादी पार्टी की तरफ से जो प्रशासन को लेटर जारी किया गया है अखिलेश की अयोध्या दौरे को लेकर, उसमें क्या कुछ कहा गया है। ये लेटर जो जारी हुआ है इसमें इस बात का जिक्र है कि 8 और 9 तारीख को अखिलेश अयोध्या पहुंच रहे हैं और इस दौरान वो अयोध्या का भ्रमण करेंगे और रात में रुकने का भी उनका कार्यक्रम है। साथ में वहां के प्रशासन से इस बात की अपील की गई है कि अखिलेश यादव को उनके प्रोटोकॉल के मुताबिक सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम किया जाए, उन्हें जेड प्लस सुरक्षा उपलब्ध कराई जाए, क्योंकि अखिलेश यादव पूर्व मुख्यमंत्री हैं, ऐसे में उनका प्रोटोकॉल है और जब भी वो किसी शहर में जाते हैं तो वहाँ के प्रशासन को इन प्रोटोकॉल को फॉलो करना होता है। और अखिलेश यादव के अयोध्या दौरे को लेकर जो लेटर यहाँ पर जारी किया गया है पार्टी की तरफ से प्रशासन के लिए, उसमें भी इन बातों का जिक्र किया गया है कि उनके प्रोटोकॉल को फॉलो कराया जाए, उन्हें जेड प्लस की सुरक्षा मुहैया कराई जाए। इसके साथ ही उनको आपको बता दें, उनके लिए रात्रि विश्राम के लिए सर्किट हाउस अयोध्या में सूट आरक्षित यानी रिजर्व करने की बात भी कही गई है।
ये तमाम बातें अखिलेश यादव के अयोध्या दौरे को लेकर जो लेटर जारी किया गया है प्रशासन को, उनमें उनका जिक्र है, लेकिन मकसद सिर्फ यही है कि अखिलेश अयोध्या जाएं। जो तमाम सवाल उठ रहे हैं कि वह अयोध्या क्यों नहीं आते हैं, रामलला के दर्शन क्यों नहीं करते, जब से मंदिर का निर्माण शुरू हुआ है अखिलेश एक बार भी अयोध्या क्यों नहीं गए। तो जब मंदिर का निर्माण चल रहा है, रामलला का मंदिर बन रहा है, तो अखिलेश भी अब अयोध्या जा रहे हैं, रामलला के दर्शन करेंगे, संतों से मुलाकात करेंगे। चुनाव को लेकर वहां पर चर्चा तो होगी ही होगी, लेकिन जवाब उन तमाम लोगों को दिया जाएगा जो अखिलेश के धर्म को लेकर, उनके Ram Mandir के मुद्दे को लेकर हमेशा खड़े किए जाते हैं।
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए Bharat ek soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।